आचार्य भर्तृहरि ने अपने वृत्ति समुद्देश में द्वंद्व समास पर विस्तार से चर्चा की है। तो सबसे पहले मैं उस अर्थ को आपके सामने जो द्वंद्व समास के संबंध में आचार्य भर्तृहरि ने दिया है उस पर चर्चा करूंगी और उसके बाद मैं आपके सामने ये चर्चा करूंगी कि जैसा कि मैंने आपको अभी कहा कि यदि हम अखंड वाक्य पक्ष मानते हैं तो द्वंद्व समास को लेकर प्रश्न उठता है और शंका उठती है और उसको किस तरह से आचार्य भर्तृहरि ने उसका समाधान किया है तो मैं उस पर भी आपको चर्चा करूंगी। लेकिन सबसे पहले मैं आपको द्वंद्व समास के संबंध में भर्तृहरि ने जो उसका लक्षण या व्याख्या की है उस संबंधी कारिकाएं मैं आपके सामने प्रस्तुत करूंगी। तो पहली कारिका जो द्वंद्व समास कहाँ होता है, क्योंकि मैंने अभी आपको आचार्य पाणिनि ने द्वंद्व समास के संबंध में जो सूत्र दिया और भट्टोजी दीक्षित तथा अन्य टीकाकारों ने जो उसका अर्थ दिया उस पर मैंने आपके सामने चर्चा की। अब आचार्य भर्तृहरि किस प्रकार से कारिकाओं के माध्यम से द्वंद्व को स्पष्ट करते हैं, तो यहाँ पे पहली कारिका है अनुस्यूतेव भेदाभ्याम एका प्रख्योपजायते यदा सह विवक्षाम तामाहुर द्वंद्वेक शेषयोः। और उसी के बाद एक और कारिका है इतरेतर योगस्तु भिन्न संघाभिधायिनाम प्रत्येकम च समूहोऽसौ समूहिषु समाप्यते। तो पहली कारिका में द्वंद्व और एक शेष दोनों समासों के संबंध में इसी कारिका में बताया और उन्होंने कहा कि जो द्वंद्व समास है उसमें जब हम सहविवक्षा, जब हम दो या दो से अधिक पदों को एक साथ कहना चाहते हैं तो द्वंद्व समास होता है। मैंने अभी आपको बताया कि द्वंद्व समास में दो या दो से अधिक पदों को एक साथ एक में अन्वय किया जाता है और वो भेदाभ्याम, तो वो भेदाभ्याम अर्थात वो भिन्न भिन्न पद होते हैं, लेकिन वो भिन्न भिन्न पदों को जब हम एक साथ कहने की विवक्षा करते हैं तो उससे जो अर्थ प्राप्त होता है वही द्वंद्व समास है। और वह अनुस्यूता है, देखिए, और वो ऐसा लगता है कि वो आपस में परस्पर जुड़े हुए हैं। जैसे तो कहने का तात्पर्य है कि जब दो या दो से अधिक पद को एक साथ कहते हैं तो वो जो भेदाभ्याम है तो वो भिन्न भिन्न परस्पर, लेकिन उसको एक ही क्रिया के साथ अन्वित करके करते हैं तो वो द्वंद्व समास होता है, उसे समास कहते हैं और वो द्वंद्व समास होता है।
इसी प्रकार से अब देखिए द्वंद्व समास में आ, मैंने कहा कि इतरेतर योग और समाहार, इन्हीं अर्थों में ही, इन च के इन्हीं अर्थों में द्वंद्व समास होता है। तो इन दो में क्या भेद है? अभी मैंने आपको बताया कि दोनों में भेद ये है कि वहां पे दोनों अलग अलग जो है अन्वित होते हैं और इसमें समाहार में समूह रूप में अन्वित होते हैं क्रिया के साथ। तो आचार्य भर्तृहरि ने इसे और अधिक स्पष्ट करते हुए दोनों में भेद बताते हुए कहा, इतरेतर योगस्तो भिन्न संघाभिधायी नाम प्रत्येकम च समूह असौ समूहिषु समाप्यते। तो दोनों में देखिए अंतर क्या है कि इतरेतर योग जो है, दो परस्पर जो भिन्न भिन्न हैं उनको मिलाते हैं साथ में और तब द्वंद्व समास किया जाता है, जबकि जो समा, समाहार है उसमें समूह को, पूरे समूह को एक साथ रखते हैं, अर्थात वो एक हो जाता है। मैं इसको और अधिक आपको स्पष्ट करना चाहूंगी कि इतरेतर योग जो है इसमें दोनों पद अपना अर्थ जो है वो उनका अपना अर्थ होता है और फिर वो अपने दोनों अर्थ जो है उनको लेकर क्रिया में अन्वित होते हैं, परंतु उसमें उनका अपना अर्थ जो है वो भी होता है। आ, कहने का तात्पर्य है कि वो जो दोनों पद हैं वो मान लीजिए मैं कहती हूँ धव खदिरऊ, तो जो धव है वो खदिर के अर्थ को भी लेता है और के साथ ही प्रयुक्त होता है, और खदिर जो है वो धव के अर्थ के साथ ही प्रयुक्त होता है। तो क्योंकि भर्तृहरि अखंड पक्ष के प्रतिपादक हैं तो उनका कहना है कि ये धव कोई अलग अर्थ, केवल अपना धव अर्थ नहीं देता जब हम स्वा समास करते हैं, और वो खदिर के साथ ही वो अर्थ देता है। इसी प्रकार से खदिर भी धव के साथ ही प्रयुक्त होता है। तो दोनों भिन्न भिन्न होते हैं और दोनों भिन्न भिन्न एक दूसरे के साथ मिलकर अन्वित होते हैं, जबकि समाहार में दोनों का अपना जो है अस्तित्व नहीं होता। जो है दोनों एक साथ जो है वो समूह रूप में, एक संघ रूप में जो है वहां पर उसमें अन्वित होते हैं क्रिया के साथ। तो ये जो है इन्होंने दिया कि द्वंद्व समास क्या है और किस प्रकार से वाक्य में इसका प्रयोग जब करते हैं तो द्वंद्व समास अपने अर्थ के साथ साथ अपने जो दूसरा जो पद है उसके अर्थ को लेकर ही प्रयुक्त होता है। अब देखिए, मैंने आपके सामने अभी एक प्रश्न मैंने कहा था कि मीमांसक पदवादी हैं, उनका मानना है कि वाक्य जो है उसमें पदों की सत्ता है, प्रत्येक पद का अपना अर्थ है और वही वाक्य है, पदों का अर्थ मिलकर ही वाक्य बनाता है, पद मिलकर। तो इसको आचार्य भर्तृहरि ने देखिए द्वंद्व के संबंध में स्पष्ट किस प्रकार से किया है, क्योंकि द्वंद्व समास को लेकर ही शंका है कि यदि वाक्य अखंड है, वाक्य में पदों का अपना कोई अस्तित्व नहीं है, तो फिर द्वंद्व समास में जब हम कहते हैं ना धव खदिरौ छिंदी, तो यहाँ पे धव को भी छेदन और खदिर का भी छेदन, दोनों को काटना है ना, तो दोनों का तो अर्थ है, दोनों पद तो इसमें हैं, दोनों का अपना अस्तित्व है। तो इसको किस प्रकार से अखंड पक्ष में आचार्य भर्तृहरि ने इस द्वंद्व समास में किस प्रकार से अखंड पक्ष को प्रस्तुत किया है, वो एक बहुत ही जो है महत्वपूर्ण है, जिसकी कारिका मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। और आचार्य भर्तृहरि ने उदाहरण द्वारा स्पष्ट किया कि किस प्रकार से अखंड द्वंद्व समास में भी अखंड वाक्य ही जो है वो अर्थ प्रदान करता है। तो जैसे कहा, गर्गा इत्येक एवायम बहुष्वर्थेषु वर्तते, द्वंद्व संज्ञोपि संघातो बहुनाम अभिधायकः। अब यहाँ पे कहा कि जैसे गर्गाह, जैसे गर्ग शब्द है तो हम कहते हैं गर्गाह जो है वो क्या कहते भोज्यंताम। तो यहाँ पे हमने कहा, यहाँ पे गर्ग वंश में जो भी उत्पन्न हुए हैं या जो भी गर्ग से संबंधित हैं, उन सबको भोजन कराओ। तो यहाँ पे गर्गाह ये एक पद जो है वो सामूहिक रूप में प्रयुक्त हुआ है, परंतु ये अकेला पद जो है इसमें प्रत्येक गर्ग जो है वो समाहित हो जाता है। वहां हमें गर्ग को अलग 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 पृथक पृथक लेने की आवश्यकता नहीं है। तो यही कहा कि जिस तरह से गर्गाह ये प्रयोग करते हैं, गर्ग की संतान या गर्ग वंश में उत्पन्न हुए, तो वो एक अकेला अनेक अर्थों में प्राप्त हो जाता है। अलग अलग गर्गों को भोज्यंता भोजन कराना ये संभव हो जाता है। उसी प्रकार से द्वंद्व संज्ञोपि संघातो, द्वंद्व में संघात होता है, समूह होता है अनेक पदों का, तो वो द्वंद्व एक संघात है। धाव और खदिर दोनों को मिलाकर ही छेदन क्रिया होती है, परंतु गर्गा के समान हमें धव का अर्थ, गर्ग का अर्थ, खदिर का अर्थ पृथक करने की आवश्यकता नहीं है। ये दोनों का संघात ही अनेकों का, धव का भी और खदिर का अभिधायक हो जाता है। तो यहाँ पर इस उदाहरण से और क्रिया से संबंधित उदाहरण से भी समझाया कि यथा एक देशे भुज्यादि प्रत्येकम अवतिष्ठते, क्रिया एवं द्वंद्ववाच्य अर्थे प्रत्येकम प्रविभज्यते। अब यहाँ पे क्योंकि ये भी प्रश्न हो सकता है ना कि क्रिया तो एक है, और एक क्रिया है तो उसको अलग अलग करना पड़ेगा हमें कि जैसे धव खदिरौ छिंदी है तो छिंदी क्रिया धव खदिर दोनों के साथ किस प्रकार से एक साथ संबंधित हो सकती है, तो धव को अलग करना पड़ेगा, छिंदी को अलग करना पड़ेगा। यही प्रश्न मीमांसकों का है, पदवादियों का है कि अलग अलग पद होने चाहिए, वाक्य में पदों का अपना अपना अस्तित्व है। तो इसको स्पष्ट करते हुए उन्होंने कहा कि जैसे आ, हम कहते हैं ब्राह्मणा भोज्यन्ता, ब्राह्मणों को भोजन कराया जाए, तो यहाँ पे ब्राह्मणा जो शब्द है वो भोजन क्रिया जो है वो एक देशे, हमने कहा कि ब्राह्मणा भोजनता, हमने कहा, लेकिन ये क्रिया भुज्य आदि क्रिया प्रत्येक ब्राह्मण के लिए प्रयुक्त हो जाती है। हर ब्राह्मण को भोजन करा लिया जाता है जो भी उपस्थित होते हैं या प्राप्त होते हैं। तो ये एक भुज्यादि क्रिया जिस तरह से अलग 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 ब्राह्मणों को प्राप्त हो जाती है, उन पर अन्वित हो जाती है, उसी प्रकार से द्वंद्व में भी, द्वंद्व समास में भी एक क्रिया है वो पृथक पृथक पदों में विभक्त हो जाती है। इसका अर्थ ये नहीं कि पद पृथक पृथक पद वाक्य हैं, अपितु ये मिलकर ही वाक्य होते हैं, लेकिन क्रिया जो है इनका अन्वय भेद से उनके साथ हो जाता है। तो ये मैंने आपके सामने संदर्भ से भर्तृहरि का द्वंद्व समास पर क्या मत है, ये अखंड वाक्य पक्ष के संदर्भ में मैंने आपके सामने बताया। इस पर और भी चर्चा आचार्य भर्तृहरि ने अपने वृत्ति वृत्ति समुदेश में की है, लेकिन अभी हम द्वंद्व के संबंध में इतना ही आपके सामने स्पष्ट करेंगे ताकि द्वंद्व कहाँ होता है समास वो स्पष्ट हो जाए। अब देखिए, अब मैं यहाँ पे एक बात और बताना चाहती हूँ कि क्योंकि हमने कहा कि च के अर्थ में द्वंद्व समास होता है, तो द्वंद्व समास अनेकों में होता है, ये भी मैंने बताया। और मैंने ये कहा है कि आवश्यक नहीं कि दो ही पद हों, दो से अधिक पद भी हो सकते हैं। परंतु वेद में यदि वैदिक प्रयोगों को देखें तो वेद में दो ही पदों में ये द्वंद्व समास प्राप्त होता है, जैसे मित्रा वरुणा इंद्राग्नि, वहां पर दो से अधिक पदों में द्वंद्व समास नहीं देखा जाता। और लेकिन लौकिक भाषा में अनेकों जो पद हैं उनको हम मिलाकर द्वंद्व समास कर देते हैं। जैसे मेरे आपके सामने उदाहरण है, देव गंधर्व मानुषोरग राक्षसान दृष्टवंतः। तो यहाँ देखिए देव देवश्च गंधर्वश्च मानुषश्च उरगश्च राक्षसश्च, तो ये इनमें च के द्वारा इन समस्त पदों में एक साथ चार थे द्वंद्व सूत्र द्वारा समास होता है। तो यहाँ पर लौकिक और वैदिक भाषा में द्वंद्व समास के संबंध में मैंने आपके सामने बताया।
अब यहाँ पर देखिए, अब एक जो चर्चा है बाल मनोरमा टीका में जो प्रश्न उठाया गया है, तो उस संबंध में आपके सामने मैं बताती हूँ कि उन्होंने यहाँ पे आ, कहा अनेकोक्तेर होत्री पोत्री नेष्टोद्गातारः। यहाँ पे आ, जो है जहाँ पर अनेकों में समास होता है तो उसमें ये जो एक शब्द है, एक पद जो बना है, उस पर एक शंका उठाई गई है। और यहाँ पे क्या है कि जैसे होत्री पोत्री नेष्टोद्गाता रहा, और एक रूप इसका बनता है होता पोता नेष्टोद्गाता रहा। तो यहाँ पर ये दो जो है किस, ये किस प्रकार से बन सकते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने कहा कि यहाँ पे जब हम अनेकोक्ते, जब हम एक साथ अनेकों को कहते हैं, होती होत्री पोत्री नेष्ट्री और उद्गात्री, इनको जब हम चाचा के द्वारा अनेकों का समास करते हैं, तो यहाँ पर एक जब हम जब मैं विग्रह करती हूँ तो होता च पोता च नेष्टा च उद्गाता च, तो च के अर्थ में समास होता है। और जैसा कि हम जानते हैं कि सु की सु है सब में, तो सुविभक्ति का जब हम लोप करते हैं तो जो प्रकृति है होत्री शब्द है, होता विभक्ति के कारण होता है। इसी तरह पोत्री ऋकारांत शब्द है, नेष्ट्री ऋकारांत शब्द है और उद्गात्री ऋकारांत शब्द है। जब हम इन शब्दों में समास करते हैं तो हमारे पास जो शब्द बनता है वह होत्री पोत्री नेष्ट्री उद्गात्री। तो नेष्ट, अब यहाँ पर आ, हमारे पास एक सूत्र है आनंग ऋतो द्वंद्वे। अब जो द्वंद्व समास है उसमें जब एक वंश के हों तो वहां पर क्या होता है, आन उत्तर पद यदि परे हो तो री के स्थान पर क्या हो जाता है, आनंग आदेश होता है। तो यहाँ होता पोता एक ही विद्या, विद्या या योनि से संबंधित हो, तो ये विद्या से संबंधित है आ, सारे पद। तो यहाँ पर आनंग आदेश उत्तर पद परे रहते पूर्व को होता है, ये इसका अर्थ है। तो यहाँ पर उत्तर पद है यहाँ पे उद्गाता, उद्गात्री, और उससे पूर्व पद है नेष्ट्री, और नेष्ट्री का री है, इसको री को आनंग आदेश हो जाएगा तो नेष्टान बनता है, अंग का लोप हो जाता है, अ का भी लोप हो जाता है, हमारे पास आन शेष बचता है। तो नेष्ट, नेष्ट्री का रिकार के स्थान पर आन हुआ तो नेष्टान बना।
और न लोपा प्रातिपदिकांत से न का लोप करके तो हमारे पास नेष्टा बन गया, नेष्टा। और फिर उद्गात्री है तो आ और उ को मिलकर ओ बनाया तो नेष्टोद्गातारः बहुवचन में ये प्रयोग है। अब यहाँ पर होत्री पोत्री में कोई परिवर्तन नहीं होगा, नेष्ट्री में ही परिवर्तन होगा। उद्गातारः तो अंत में बहुवचन के प्रयोग के कारण उद्गात्री में जस होने पर उद्गातारः विभक्ति कार्य होने पर बनता है। यहाँ पर कुछ शंका ये भी की जाती है कि उत्तर पद, तो उत्तर पद से क्या तात्पर्य है? क्या उत्तर पद पोत्री का उत्तर पद नेष्ट्री नहीं है क्या? और होत्री का उत्तर पद पोत्री नहीं है? होत्री को तो चलो हम नहीं कह सकते क्योंकि होत्री से पूर्व में कोई पद नहीं है, लेकिन जो पोत्री पद है इससे पूर्व जो है होत्री है और इससे उत्तरवर्ती पद नेष्ट्री है। तो यहाँ पर हम ये ये प्रश्न उठता है कि इनको क्यों नहीं आनंद आदेश हुआ, नेष्ट्री को ही क्यों हुआ? तो इसका जो है, इसके जब हम अर्थ करते हैं तो अर्थ का मतलब है उत्तर पद मीन्स जिससे परे और कोई पद ना हो, तो ये उद्गात्री ही उत्तर पद है जिससे परे और कोई पद ना हो, और पूर्व पद भी उससे पूर्व आने वाला पद, अन्य पूर्व पद पूर्व पद नहीं कहलाएंगे क्योंकि उनके मध्यम मध्य में और पद आ जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पर नेष्ट्री के ही रिकार को आनंद आदेश होता है। एक तो इसकी सिद्धि में एक और ये बात। अब एक और रूप भी प्रचलित है, जब हम होत्री पोत्री नेष्ट्री और उद्गात्री में च के द्वारा समास करते हैं द्वंद्व, तो उससे देखिए एक और रूप बनता है, होता पोता नेष्टोद्गाता रहा। तो यहाँ पर भी प्रश्न किया गया कि ये कैसे फिर बनता है, तो इसके उत्तर में बाल मनोरमा में कहा द्वयर द्वयर द्वंद्वम कृत्वा पुनर्द्वंद्वे तु होता पोता नेष्टोद्गाता रहा। तो यहाँ पे देखिए, क्योंकि मैंने अभी आपको ऊपर बताया कि केवल मात्र नेष्ट्री के रिकार को ही आनंद आदेश हो सकता है, अन्य को नहीं हो सकता, तो फिर ये रूप कैसे, होत्री के रिकार को क्यों आनंद हुआ है, पोत्री के क्यों आनंद हुआ है और नेष्ट्री के भी हुआ है? तो इसके उत्तर में कहा कि हाँ, हम इनको कर सकते हैं। किस तरह से कर सकते हैं? हम दो दो का द्वंद्व समास करेंगे।
तो सबका इकट्ठा ना करके दो दो को अलग से, जैसे पहले होता पोता बनाएंगे, फिर नेष्टा उद्गाता बनाएंगे। तो होत्री च पोत्री च, तो यहाँ अब जो है आनंगृतो द्वंद्वे, इन दोनों में परवर्ती है पोत्री और पूर्ववर्ती है होत्री, तो होत्री के री के स्थान पर आनंग होकर होता, और फिर पोत्री का सुविभक्ति करने पर, विभक्ति कार्य करने पर पोता बनता है। तो यहाँ पे होता पोता एक बन गया द्वंद्व समास। दूसरा इसी प्रकार से नेष्टा, नेष्टा च उद्गाता च, नेष्ट्री और उद्गात्री, यहाँ पर उत्तरवर्ती उद्गात्री है और नेष्ट्री से पूर्व है, इसके री को भी हम क्या कर देंगे, आनंग हो जाएगा, तो नेष्टा बन जाएगा और उद्गाता है। और फिर इन दोनों को होता पोता नेष्टा उद्गाता गाता च, होता पोता च नेष्टा उद्गा नेष्टोद्गाता च, जब इनको मिला के करेंगे तो फिर हमारा होता पोता नेष्टोद्गाता रहा ये रूप हमारा निष्पन्न हो जाएगा। तो कहने का तात्पर्य है कि यहाँ पे रिकार को एक पूरा एक साथ चारों पदों का समास करने पर जो अंतिम से पूर्व को ही री को आनंद होगा, और अगर दूसरा रूप बनाने के लिए दो दो को अलग से समास करने के बाद फिर उन दो दो के युगल का फिर से समास होगा। तो इस प्रकार से हम इनमें सिद्धि कर सकते हैं। उसके बाद देखिए अब आगे जो है हमें आपके सामने बताना चाहूंगी कि समास में पूर्व प्रयोग का नियम क्या है। अब ये प्रश्न क्यों आवश्यक है, इस पर जानना क्यों आवश्यक है। देखिए मैंने आपको बताया कि जैसे तत्पुरुष समास है तो उसमें परवर्ती पद का अर्थ प्रधान होता है, और अव्ययीभाव में पूर्व पद का अर्थ प्रधान होता है, और उसमें उनके सूत्रों के द्वारा ही प्रथमा निर्दिष्टम समास उपसर्जनम जो है सूत्र द्वारा सिद्ध हो जाता है कि पूर्व प्रयोग किसका होगा। परंतु बहुव्रीहि और द्वंद्व समास ऐसे समास हैं जो प्रथमांतों में होते हैं, वहां पर हम और उन सूत्रों के द्वारा स्पष्ट नहीं होता कि पूर्व प्रयोग किसका किया जाए, क्योंकि समास में दो या दो से अधिक पदों में समास है तो कोई पूर्व में आएगा कोई बाद में आएगा, तो किस प्रकार से हम उसको सिद्ध करेंगे कि कौन सा पूर्व में कौन सा पर में। तो पूर्व प्रयोग के संबंध में आचार्य पाणिनि ने कुछ सूत्र दिए हैं जिनके विषय में द्वंद्व समास में कौन सा पद पहले आएगा कौन सा बाद में आएगा, जब तक हम वो निर्णय नहीं करेंगे हम समास नहीं कर पाएंगे। हम अपनी इच्छा से किसी भी शब्द का प्रयोग पहले कर दें, माता च पिता च जैसे समास है तो माता पितरौ तो हम अपने स्वयं से पिता मातर पिता मातरौ नहीं कर सकते, पिता माता रऊ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि नियम है, हम जहां भी देखते हैं माता पितरौ ही देखते हैं। तो कौन से ऐसे नियम हैं जिनसे ये स्पष्ट हो जाता है कि किस पद का पहले प्रयोग करें द्वंद्व समास में, क्योंकि द्वंद्व समास में पूर्व प्रयोग के लिए चार थे द्वंद्वा में कोई में प्रथमा निर्दिष्टम से स्पष्ट नहीं होता, क्योंकि प्रथमा में ही सभी पद प्राप्त होते हैं। अब देखिए, तो पहला, सबसे पहला जो नियम है वो है द्वंद्वे घी। अब द्वंद्व समास में जिसकी घी संज्ञा होती है उसमें उसका पूर्व प्रयोग होता है। ये ये जानना, ये जो जितने तीन या चार सूत्र हैं उनको जानना अत्यंत अनिवार्य है। समास करने के बाद उस समास में किस पद का पूर्व प्रयोग हुआ और क्यों हुआ है। तो यहाँ पे सबसे पहला है कि जब हम दो या दो से अधिक पदों में द्वंद्व समास करते हैं तो द्वंद्व समास करने के बाद उनमें से किस पद को पहले करेंगे, उसी पद को पहले करेंगे जिसकी घी संज्ञा है। और घी संज्ञा के विषय में पूर्व भी मैंने बताया, अभी पुनः आपके सामने बताती हूँ। शेषो घ्य सखी, अर्थात जो इकारांत, ह्रस्व इकारांत और ह्रस्व उकारांत, इनकी इनकी घी संज्ञा होती है, लेकिन सखी शब्द की नहीं होती। तो सखी शब्द को छोड़कर ह्रस्व ई और ह्रस्व ओ में समाप्त होने वाले जो शब्द होते हैं उनकी घी संज्ञा होती है। तो अब हमें ये पहचान हो गई कि घी क्या है। तो जैसे ही हम द्वंद्व समास पदों का करेंगे तो हम पहले पहचानेंगे कि अब पूर्व प्रयोग करना है तो घी संज्ञा शब्द को निकालते हैं। तो जैसे मैंने आपको समास का उदाहरण यहाँ पे है, हरिश्च हरश्च, हरि और हर, इन दोनों में जब हम समास करते हैं तो चार थे द्वंद्व से हरिसु और हरसु में जब समास किया जाता है तो चार थे द्वंद्व से समास होगा। और समास करने के बाद फिर प्रातिपदिक संज्ञा, विभक्ति लोप इत्यादि करके हमारे पास हरि और हर बनता है, विभक्तियां लुप्त हो जाती हैं, हरि हर शब्द बनता है। अब यहाँ पे हमारे पास ये प्रश्न है कि हरि का पहले प्रयोग करें या हर का पहले प्रयोग करें, हम अपनी स्वेच्छा से नहीं कर सकते हैं। तो उसका नियम यह है कि घी संज्ञा, तो यहाँ पे ह्रस्व इकारांत हरि शब्द है, इसलिए हरि शब्द का ही पूर्व प्रयोग होगा, अन्य किसी का भी नहीं होगा भाषा में। तो इसलिए हरि का पूर्व प्रयोग किया तो हरि हर रहेगा, और हरि हर, और क्योंकि द्विवचन है इसलिए द्विवचन में औ विभक्ति होकर हरिहरौ, ये द्वंद्व समास होगा और ये इतरेतर द्वंद्व है।
अब एक यहाँ पर शंका है और वो शंका ये है कि आचार्य पाणिनि ने तो दे दिया कि जिसकी घी संज्ञा है उसका पूर्व प्रयोग होगा। अब ऐसे हमने अभी ये भी कहा है कि ये समास दो में या दो से अधिक पदों में भी होता है। तो जहां पर दो से अधिक पद हों और एक से अधिक उसमें घी संज्ञक हो जाए तो तब क्या करना चाहिए, उस स्थिति में क्या नियम है? तो उसके लिए आचार्य कात्यायन ने वार्तिक दिया है और वो वार्तिक है अनेक प्राप्ता एकत्र एकत्र नियमो अनियमः शेषे। अब उन्होंने कहा अनेक प्राप्त, अगर एक से अधिक प्राप्त हो जाए, जैसे अभी मैंने कहा कि घी संज्ञा वाले अगर एक आ, समास में दो हों या तीन हों तब क्या किया जाएगा, किसका पूर्व प्रयोग होगा? तो उन्होंने कहा कि अनेक प्राप्त हो एकत्र नियम, अनेक प्राप्त हो जाएं तो एक के लिए नियम और बाकी शेष के लिए अनियम, अर्थात जो शेष होंगे उन्हें उनके स्थान जो है वो निर्धारित नहीं है, उन्हें पहले बाद लगाया जा सकता है, लेकिन पहले के लिए एक के लिए नियम है। ये वार्तिक है और उदाहरण से मैं आपके सामने स्पष्ट करूंगी। जैसे उदाहरण है हरि गुर हराह, हरि गुरु हरा, आ, इसके विग्रह करेंगे तो हरिश्च गुरुश्च हरश्च। तो चार थे द्वंद्व सूत्र द्वारा हरि गुरु और हर, इन तीनों में द्वंद्व समास हो गया। अब यहाँ पे समास करने के बाद अन्य विभक्ति लोप इत्यादि कार्य करने के बाद हमारे पास हरि गुरु हर ये शेष रहता है। अब हरि गुरु हर में आ, हरि घी संज्ञक है और गुरु भी घी संज्ञक है। हरि ह्रस्व ई में समाप्त हो रहा है, गुरु ह्रस्व उ में समाप्त हो रहा है। तो अब यही प्रश्न है कि दोनों में से किसका पूर्व प्रयोग किया जाए? तो कहा जब अनेक प्राप्त हो तो एक के लिए तो नियम है, बाकियों के लिए नहीं है। तो यहाँ हरि को पूर्व में क्या करा और गुरु और हर में अब कोई नियम नहीं है। गुरु को पहले कर लीजिए तो हरि गुरु हरा बनेगा, और अगर हरि को पहले कर लेंगे, हर को पहले करेंगे तो हरि हर गुरु। यहाँ पे एक और प्रश्न भी हो सकता है कि हरि ही क्यों पहले? तो क्रम में ह्रस्व ई पहले आया है, पूर्व आने के कारण हरि को तो पहले प्रयोग करेंगे और गुरु और हर में आ, कोई नियम नहीं है। तो इस प्रकार से हरि गुरु हराह और हरि गुरु हरि हर गुरुवह, गुरु से बहुवचन में गुरुवह बनता है, हर से बहुवचन में हरा बनता है। तो ये है हमारा पूर्व प्रयोग का एक नियम कि किसी भी समास में द्वंद्व में जहां पे भी घी संज्ञक पद हो उसका पूर्व प्रयोग करेंगे। अब दूसरा एक और सूत्र है, ऐसे भी है, हो सकता है कि किसी आ, समास में पद हो ही ना घी संज्ञक, जब घी संज्ञक पद नहीं होंगे तो उस स्थिति में क्या करना है, तो कहा अजाद्यदंतम, ये एक सूत्र है। इदम द्वंद्वे पूर्वम स्यात्, अर्थात अजादि और अदंत, अर्थात अच से आरंभ होने वाला होना चाहिए और ह्रस्व अ में समाप्त होने वाला पद हो तो द्वंद्व समास में उसका पूर्व प्रयोग होता है। तो उदाहरण है ईश कृष्णौ। अब क्या है, ईशश्च कृष्णश्च। अब यहाँ ईश और कृष्ण दोनों में समास हुआ तो ईश अच से आरंभ हो रहा है और अकार में समाप्त हो रहा है, इसलिए ईश का पूर्व प्रयोग होगा और पूर्व प्रयोग होने पर ईश कृष्ण और द्विवचन है, इसलिए औ की उत्पत्ति होने के बाद ईश कृष्ण रूप बनता है। यहाँ पर भी यदि एक से अधिक अजादि अदंत होते हैं तो यहाँ भी बहुषु अनियमः, अब अधिक है तो नियम जो है कोई नहीं होगा, एक में होगा, जैसे अश्व रथेंद्रा इंद्राश्व रथाः। अश्व को पहले लगा लो चाहे इंद्र को पहले लगा लो तो दोनों ही मान्य हैं, इसलिए अश्व रथेंद्रा भी बनेगा, इंद्र इंद्राश्व रथा भी बनेगा। इसके बाद पूर्व प्रयोग के और भी नियम हैं जो हम आपके सामने अगले व्याख्यान में प्रस्तुत करेंगे। तब तक के लिए सभी को मेरा नमस्कार।